सिर्फ़ दो कच्चे आलू और दो चम्मच साबूदाना से दूध जैसे सफ़ेद और कुरकुरे पापड़ बनाते हैं। आप चाहें तो ये पापड़ बच्चों से भी बनवा सकते हैं। देखिए इन्हें बनाना कितना आसान है। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं। इनका छिलका निकाल लेते हैं और इन्हें पानी में रख देंगे ताकि ये काले न पड़े। यहाँ पर एक थाली के अंदर मैंने एक गिलास पानी ले लिया है और इसी के अंदर अब दोनों आलूओं को कद्दूकस कर लेते हैं। आलू को हम जैसे ही काटते हैं तो ये एकदम से काला पड़ने लगता है। तो यहाँ पर सीधे आलू को पानी के अंदर कद्दूकस करें और अभी दो से तीन बार इसे साफ़ पानी से धोकर छलनी से छान लेते हैं। यहाँ पर दो चम्मच साबूदाना मैंने इस चम्मच से नाप कर दो घंटे के लिए गहरे पानी में भिगोकर रख दिया था। अभी ये अच्छे से गल गए हैं तो इन्हें भी छलनी से छान लेते हैं। आलू और साबूदाना दोनों चीज़ को मिक्स करते हुए मिक्सर के जार में डालेंगे और इन्हें बारीक सा पीस लेते हैं। याद रखें कि इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है। आलू के अंदर काफ़ी पानी होता है तो ये आसानी से पिस जाता है। तो अभी हमारा घोल जितना भी होगा उससे डबल हम पानी डालेंगे। तो मैंने इसे इस कप से नापा है, ये घोल डेढ़ कप है। तो यहाँ पर हम तीन कप गर्म पानी डालेंगे। पानी मैंने पहले से गर्म कर लिया था तो अभी एक कप पानी डालते हैं। दूसरा कप मैं मिक्सर के जार में डाल रही हूँ, इसमें काफ़ी सारा घोल चिपका हुआ है तो धोकर इसे भी डाल लेते हैं, इसे मिक्स कर लेते हैं और अभी डालेंगे तीसरा कप। तो याद रखिए यहाँ पर तीन कप गर्म पानी डालना है। अभी इसे लो फ्लेम पर पकने के लिए रख देते हैं। यहाँ पर आधा छोटा चम्मच डाला है सेंधा नमक। पापड़ मैं उपवास के लिए बना रही हूँ, इसलिए इसमें सेंधा नमक डाला है। हमने इसमें साबूदाना डाला है तो आप देखेंगे दो मिनट के बाद ही घोल हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। इस तरह से बबल्स भी आने लगे हैं। तो अभी मैं इसे पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर और पकाऊँगी। पाँच से सात मिनट में ही ये घोल हमारा पककर तैयार हो जाता है। आप इस समय इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ये इतना गाढ़ा है। अभी इसे और ज़्यादा हमें बिल्कुल भी नहीं पकाना है। तो अभी ये घोल पक चुका है तो मैं गैस का फ्लेम ऑफ़ कर देती हूँ। घोल काफ़ी गर्म है तो हम इसे अभी ढक कर 50 परसेंट तक ठंडा होने देंगे। इतने गरम गरम में पापड़ बिल्कुल भी नहीं बनाने हैं। तो यहाँ पर अभी मैंने इस घोल को ढक कर रख दिया है। ये पापड़ हम प्लास्टिक शीट के ऊपर सुखाएँगे तो इसके ऊपर हल्का सा तेल लगा लेंगे, आधा चम्मच पापड़ का घोल लेंगे और इसे हल्का सा फैलाएँगे। याद रखिए पापड़ बहुत ज़्यादा पतले नहीं बनाने हैं, पापड़ थोड़े से मोटे बनाएँगे, ये सूखने पर बहुत ज़्यादा पतले हो जाते हैं। तो यहाँ पर कुछ पापड़ मैंने आपको बनाकर दिखा दिए हैं, बचे हुए पापड़ मैं धूप में बनाऊँगी। अगर आप पापड़ धूप में बना रहे हैं तो इन्हें दो घंटे के बाद पलटना है। अगर आप पंखे की हवा में सुखा रहे हैं तो इन्हें तीन से चार घंटे के बाद पलटना है।
यहाँ पर एक दिन की धूप में ही मेरे पापड़ बहुत अच्छे से सूख गए हैं। आप देख सकते हैं ये कितने पतले बने हैं, इसमें से उंगलियाँ भी दिखाई दे रही हैं। तो अभी पापड़ को तल लेते हैं। तेल को एक बार हाई फ्लेम पर गर्म करेंगे और फिर गैस का फ्लेम लो करके इन्हें तलेंगे। पापड़ को दोनों तरफ़ से नहीं तलना है, ये पापड़ बहुत ही नाजुक है। आप देख सकते हैं इनका कलर भी कितना सफ़ेद आया है। आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए और भी इस तरह की रेसिपीज देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।